Hello friends, welcome to my channel. My channel name is Babita Vishwakarma. आज मैं आप लोगों के लिए पालक की दाल की रेसिपी लेके आई हूँ और इसको बनाना बहुत ज़्यादा आसान है और खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। अगर ये दाल आप बनाओगे ना फ्रेंड्स तो आप सब्जी की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी और आप सब्जी खाना भी भूल जाओगे, क्योंकि पालक की दाल बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है खाने में। तो आज मैं बनाना सिखाऊंगी कि इसको किस तरीके से बनाई जाती है और क्या क्या चीज़ें लगने वाली है इस दाल में, और बहुत ही झटपट बनने वाली ये रेसिपी है। अगर आपको इस रेसिपी के बारे में जाननी है और पालक की दाल कैसे बनती है तो वीडियो के एंड तक ज़रूर बने रहिएगा और पूरा वीडियो देखिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं रेसिपी के लिए। तो सबसे पहले यहाँ पे लेना है हमें पालक। तो यहाँ पे मैंने एक गुंडी पालक ली और इसे अच्छे से देख सकते हो एकदम बारीक बारीक पालक को कट कर लिया है। और दूसरी तरफ लिया है मैंने चने की दाल और थोड़ी सी मैंने तूर की भी दाल ले ली है, पर चने की दाल ज़्यादा रहना चाहिए पालक के लिए। तो यहाँ पे देख सकते हो, तो यहाँ पे मैंने एक कटोरी दाल ले लिया है और एक गुंडी पालक ले लिया। अब इन दोनों को अच्छे से धोना है हमें। तो यहाँ पे अच्छे से दाल को भी मैं कुकर में डाल दूँगी और कुकर में अच्छे से जो है दाल को तीन से चार पानी से धो लूँगी। दाल को आप देख सकते हो मैंने तीन से चार पानी में अच्छे से धो लिया है और यहाँ पे पालक भी अच्छे से मैंने तीन से चार पानी तक धो लिया है। और अब ये दाल में ही हम पालक जो है ऐड कर देंगे पूरा। ज़रूर ट्राई कीजिएगा, ये रेसिपी खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो पूरी जो पालक है वो हम दाल में ऐड कर देंगे। तो यहाँ पे पालक और दाल दोनों धोके हो चुके हो, मैंने कुकर में ऐड कर दिया। अब इसके अंदर मैंने डाल दिया है पानी। तो पानी आप इस अपने हिसाब से रख सकते हो। तो यहाँ पे मैंने डेढ़ ग्लास से पानी डाला है, बड़े ग्लास से। और इसके अंदर मैंने कट करके डालूँगी हरी मिर्च और लहसुन की कुछ कलियाँ, जिससे दाल का स्वाद जो है दुगना हो जाएगा। और इसके अंदर ऐड करेंगे हम नमक। तो नमक आप अपने स्वाद अनुसार ऐड कर सकते हैं। उसके बाद हम इसके अंदर ऐड करेंगे हल्दी आधा चम्मच। इन सारी चीज़ों को अच्छे से अब हम आ, मिक्स करेंगे। और थोड़ा सा भी यहाँ पे मैं एक चम्मच जो है तेल ऐड करने वाली हूँ। और अभी अच्छे से इन सारी चीज़ों को दाल में मिक्स कर लेना। तो आप देख सकते हो पूरा अच्छे से दाल में जो है पालक, हरी मिर्ची और लहसुन, हल्दी, नमक को अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब चलिए इसे अच्छे से ढक्कन लगाकर इसे हम चार से पाँच सीटी आने तक इसे हमें पकाना है। तो यहाँ पे जो है मैंने ढक्कन लगा दिया, गैस पे चढ़ा दिया है और गैस का फ्लेम थोड़ा हाई रखा है। उसके बाद मीडियम पे करके आप देख सकते हो चार से पाँच सीटी पे इसे अच्छे से हमें पकाना है दाल को। और यहाँ पे अभी चार से पाँच सीटी हो चुकी है और मैंने गैस का फ्लेम बंद कर दिया है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो दाल जो हमारी पक के रेडी हो चुकी है और यम्मी एकदम दिखने में कितना अच्छा लग रहा है। और दाल भी गल चुकी है, पालक भी अच्छे से पक चुका है, आप देख सकते हो कितना अच्छा लग रहा है ना। तो चलिए फिर अभी हम इसमें तड़के की तैयारी करेंगे कि तड़के में क्या लगने वाला है। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं।
तो यहाँ तड़के के लिए लगने वाला है लहसुन और सूखी लाल मिर्ची, यही दो चीज़ लगने वाली है और थोड़ा सा जीरा लगने वाला है। तो यहाँ पे तड़के की तैयारी स्टार्ट हो गई है। तो यहाँ पे जो बर्तन को अच्छे से गर्म कर लेना है और इसके अंदर ऐड करना है सरसों का तेल। तो और अच्छे से गर्म होने देना है। जब अच्छे से गर्म हो जाए तो इसके अंदर ऐड करेंगे एक चम्मच जीरा और जीरे को भी अच्छे से तड़कने देंगे। जब अच्छे से जीरा तड़क जाएगा तो हम जो है लहसुन ऐड करेंगे। और ये जो पालक वाली दाल है ये यूपी साइड में बहुत ज़्यादा बनती है, ये लगता है यूपी की फेमस डिश है। तो यहाँ पे जो है मैंने लहसुन भी ऐड कर दिया है। लहसुन को भी अच्छे से पकने देंगे, लाल होने देंगे। अब इसके अंदर ऐड कर दिया है सूखी लाल मिर्च। अब अच्छे से इसे पकाना है। उसके बाद हम दाल में इसे तड़का दे देंगे। तो आप देख सकते हो कितना अच्छा कलर आ गया है लहसुन में। तो गैस का फ्लेम बंद कर देंगे यहाँ पे। अब जो हम कुकर में दें इसमें अब हम इस छौंका लगा देंगे। तो यहाँ पे जो है अच्छे से तड़का लग गया है। आप देख सकते हो कितना अच्छा लग रहा है ना, वाह, खुशबू तो बहुत ज़्यादा अच्छी आ रही है पालक की दाल के। आप इसे राइस या रोटी के साथ भी खा सकते हो, पराठा के साथ खा सकते हो। खाने में बहुत ज़्यादा यमी और डिलीशियस लगता है। ज़रूर ट्राई कीजिएगा ये रेसिपी को। और आप लोगों को मेरी रेसिपी, मेरा चैनल आप लोगों को कैसा लगता है तो प्लीज़ कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। अगर मेरा वीडियो आप लोगों को अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा। लाइक करना भूल जाते हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा वीडियो देखने के बाद, और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर कीजिएगा। कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन पर क्लिक कीजिएगा, जिससे मैं जो भी नए वीडियोज़ बनाऊँगी ना उसका नोटिफिकेशन आप लोगों को मिल जाएगा। तो चलिए फिर यहाँ पे आप मैंने एक कटोरी में अच्छे से दाल को निकाल लिया और आप देख सकते हो कितना खूबसूरत और रंग भी आया है और दिखने में भी कितना अच्छा लग रहा है। तो चलिए फिर thank you so much and bye bye.